Hello guys, welcome to YouTube channel website Hindi. आज की वीडियो में बात करूंगा windows 7 में free vpn यूज कैसे करें। आपके पास अन्य लैपटॉप हैं जैसे कि विंडोज़ 8, windows 10, तो आसानी से vpn यूज कर सकते हैं, यहाँ तक कि विंडोज़ 11 में भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी प्रकार के vpn को खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि लैपटॉप में पहले से vpn का ऑप्शन दिया हुआ है। केवल आपको एक्टिवेट करके यूज करने का तरीका मालूम होना चाहिए। इसके पहले आपको बता दूं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आप कोई भी लैपटॉप यूज कर रहे हो, आपको सबसे पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है। अगर आप windows 10 यूज कर रहे हैं तो यहीं पर बटन मिल जाता है। अगर आप 11 यूज कर रहे हैं तो बीच में यहाँ पर स्टार्ट बटन मिल जाता है। यहाँ पर देखिए सर्च प्रोग्राम का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर आपको टाइप करना है vpn। यहाँ पर मैं vpn टाइप कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए शो कर रहा है setup a virtual private network. यहाँ पर क्लिक कर देना है। अगर आप windows 10 यूज कर रहे हैं तो आपको vpn सेटिंग दिखाई देगा। अब आपको लैपटॉप के ब्राउज़र में गूगल ओपन कर लेना है और टाइप करना है vpn book. vpn book type करने के बाद सर्च कर देना है। सबसे पहला वेबसाइट आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा vpn बुक का। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है free vpn, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस लाइन में free PPTP VPN। आप जिस कंट्री के vpn से कनेक्ट करना चाहते हैं वहाँ का ये एड्रेस आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ पर देखिए मैं यूएसए का एड्रेस को कॉपी कर लेता हूँ। अब आपको आ जाना है लैपटॉप के स्क्रीन पर। यहाँ पर दिए एग्जाम्पल में आपको इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको यूजर नेम पासवर्ड दर्ज करना है। तो यूजर नेम पासवर्ड दर्ज करने के लिए आपको फिर से उसी वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है यूजर नेम और पासवर्ड। यह कॉपी आप नहीं कर सकते हैं, यह इमेज फाइल में है, इसको आपको टाइप करके कहीं लिखना होगा। यहाँ से मैं नोटपैड ओपन कर लेता हूँ और नोटपैड पर मैं टाइप कर लेता हूँ पासवर्ड को। याद रखिए यह प्रोसेस मैं windows 7 के लिए बता रहा हूँ, सेम प्रोसेस windows 10 में भी काम करेगा। अब आपको लैपटॉप के स्क्रीन पर यहाँ पर आना है। देखिए क्रिएट ए vpn कनेक्शन, यहाँ पर आपको यूजर नेम में दर्ज करना है vpn बुक। पासवर्ड यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। कनेक्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा वेरीफाई लेगा, वेरीफाई पासवर्ड और यूजर नेम करेगा। इसके बाद में आसानी से कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर वेरीफाई हो गया है, यू आर कनेक्टेड लिखा हुआ है। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ।
यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा, इंटरनेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मेरा पहले से vpn कनेक्शन ओपन था, अब vpn कनेक्शन 2 यहाँ पर ओपन हो गया है। यह देखिए कनेक्ट भी हो गया है। यहीं से आप डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं यहाँ से, तो आपका vpn डिस्कनेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आसानी से free vpn use कर सकते हैं Windows 7, Windows 8, Windows 10 और विंडोज़ 11 में। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और website hindi चैनल को सब्सक्राइब करें।